नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल Suman Education hub में। एक कमेंट्स मेरे पास आया था ईश्वर रामधीर जी का। सबसे पहले मैं उन्हें thanks कहना चाहती हूँ कमेंट्स करने के लिए। कमेंट्स उनका ये था, उनके पास कोई फॉर्म है और वहाँ पे 40% लोग वर्किंग है, 40 लोग वहाँ पे काम करते हैं। तो देखिए उनको क्या करना होता है, कभी वो सैलरी कैश में देते हैं एंड कभी वो अपने अकाउंट से सैलरी देते हैं। तो वो सैलरी की जो, अ, अकाउंटिंग मेंटेन कैसे करेंगे, वो ये चाहते हैं कि वो सैलरी की अकाउंटिंग कैसे मेंटेन करेंगे अगर वो सैलरी कैश में भी दे रहे हैं एंड अकाउंट में भी दे रहे हैं। तो आज का टॉपिक एंड आज का वीडियो इसी पे होने वाला है कि अगर आप सैलरी कैश में देते हैं या फिर अकाउंट्स में देते हैं तो आप उसकी अकाउंटिंग कैसे मेंटेन करेंगे, वो सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल में इस वीडियो में बताने वाली हूँ। ये वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी क्योंकि ये वीडियो मैं पूरी डिटेल में बता रही हूँ, तो आप वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, पूरा स्टार्टिंग टू एंड आप वीडियो को देखिएगा, सो that सारी कन्फ्यूज़न आपको स्टेप बाय स्टेप क्लियर हो जाएगी। उनकी एक और क्वेरी थी कि वो स्टॉक भी देते हैं। सपोज़ कीजिए अगर आप अपना स्टॉक देते हैं, अपने एम्प्लॉय को देते हैं या फिर अपने किसी स्टाफ को देते हैं, तो आपको क्या करना होता है, उसका एक सिंपल सा कैश का इनवॉइस जनरेट करना होता है। आपको वो दिखाना होता है कि आपने वो चीज़ कैश में सेल की है और कैश में आपको पेमेंट इन करनी होती है। तो वो भी चीज़ें मैं आपको बताऊंगी कि अगर आप अपने एम्प्लॉय को या फिर किसी को भी इनवॉइस रेज करते हैं तो उसके लिए आपको कैश की इनवॉइस कैसे प्रिपेयर करनी है, वो भी हम इस वीडियो में देखेंगे। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आप सभी लोग से, आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए एंड जितना हो सकता है उतना मेरे चैनल को आप शेयर कीजिए। वीडियो के राइट हैंड साइड पे आप छोटा सा रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देख सकते हैं, उसको प्रेस करके आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। प्लीज़ मुझसे सपोर्ट कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके। Tally से रिलेटेड, अकाउंट से रिलेटेड किसी भी टाइप की कोई भी कंफ्यूजन है आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, डेफिनेटली मैं इसका सोल्यूशन एंड रिप्लाई आपको दूंगी। बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, इससे इन फ्यूचर जो भी वीडियोस मैं अपलोड करूंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। तो चलिए देखते हैं कैसे हम सैलरी की अकाउंटिंग मेंटेन करेंगे एंड स्टॉक जो देते हैं उसकी अकाउंटिंग कैसे मेंटेन करेंगे Tally में।
यहाँ पे देखिए एक छोटी सी डिटेल मैंने प्रिपेयर की है सैलरी शीट की आपको एक्सप्लेन करने के लिए। सीरियल नंबर है, एम्प्लॉयज़ के नेम है, जितने भी एम्प्लॉयज़ वर्क करते हैं उनके सारे नेम हैं। सैलरी है जो पर मंथ नेट सैलरी हम यहाँ पे पे करते हैं वो वाला कॉलम यहाँ पे देख सकते हैं। एडवांस बाय कैश, जो हम कैश में एडवांस पे किया है हमने उसकी डिटेल यहाँ पे है। एंड देखिए एक नेक्स्ट कॉलम आप देखेंगे एडवांस टेकन, तो ये एडवांस हमने जो अकाउंट से अपने पे किया है वो वाला है। दोनों कॉलम आप देख सकते हैं, एक कैश से हमने पे किया है एडवांस और एक एडवांस हमने अपने अकाउंट से दिया है। एंड लास्ट में देखिए सैलरी पेबल यहाँ पे शो हो रहा है। सपोज कीजिए सुनीता की सैलरी है 15,000, एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। सुनीता है जिनकी सैलरी पर मंथ 15,000 है।
और देखिए उन्होंने जो एडवांस बाय कैश लिया है, क्या होता है कि एम्प्लॉय कभी भी मंथ के मिड में एडवांस लेते हैं, तो उन्होंने बाय कैश वन थाउजेंड रुपीज़ लिया है और उन्होंने मंथ के एंड में बाय अकाउंट फाइव थाउजेंड एडवांस लिया है। तो टोटल उन्होंने कितना एडवांस लिया, सिक्स थाउजेंड का एडवांस लिया। उनकी सैलरी थी फिफ्टीन थाउजेंड और उन्होंने टोटल एडवांस लिया है सिक्स थाउजेंड का, तो फिफ्टीन माइनस सिक्स करेंगे तो हमें अब कितना पे करना है, नाइन थाउजेंड उन्हें पे करना है। अब नेक्स्ट हम एग्जांपल से समझ लेते हैं। सुनील की सैलरी देखिए ट्वेंटी थाउजेंड है एंड उन्होंने एडवांस बाय कैश में टू थाउजेंड लिया है एंड एडवांस बाय अकाउंट में उन्होंने सेवन थाउजेंड लिया है, तो seven plus two nine thousand उन्होंने टोटल एडवांस लिया है और उनकी सैलरी ट्वेंटी थाउजेंड है। तो ट्वेंटी माइनस नाइन हम करेंगे तो अब उन्हें कितना हमें सैलरी पे करना है, इलेवन थाउजेंड पे करना है। नेक्स्ट है कोमल, जिनकी सैलरी है ट्वेल्व थाउजेंड, कैश में उन्होंने थ्री थाउजेंड लिया है एंड थ्री थाउजेंड उन्होंने बाय अकाउंट लिया है, तो थ्री थ्री सिक्स थाउजेंड उन्होंने टोटल लिया है। उनकी सैलरी थी ट्वेल्व थाउजेंड, तो सिक्स थाउजेंड हम माइनस करेंगे एडवांस, तो सिक्स थाउजेंड हमें उन्हें पे करना है। अब देखिए नेक्स्ट देख लेते हैं, संजय का देख लेते हैं। इनकी सैलरी एटीन थाउजेंड है, जिसमें से कि उन्होंने वन थाउजेंड कैश में ले लिया मंथ के स्टार्टिंग में एंड मंथ के एंड में हमने थ्री थाउजेंड बाय अकाउंट उन्हें पे किया है एडवांस। टोटल हमने three plus one four thousand उन्हें पे किया है और उनकी सैलरी थी एटीन थाउजेंड, तो एटीन थाउजेंड में से फोर थाउजेंड माइनस करेंगे। अब उन्हें हमें कितना पे करना है, फोर्टीन थाउजेंड सैलरी हम पे करेंगे नेक्स्ट मंथ के स्टार्टिंग में। सुरेश का देख लेते हैं, ट्वेंटी थाउजेंड इनकी सैलरी है, जिसमें से कि उन्होंने मंथ के स्टार्टिंग में टू थाउजेंड या फिर मंथ के मिड में two two thousand by cash advance ले लिया और टू थाउजेंड बाय अकाउंट हमने उन्हें पे किया है, तो टू टू फोर हो गया। उनकी सैलरी थी ट्वेंटी थाउजेंड, ट्वेंटी में से फोर माइनस करेंगे सिक्सटीन थाउजेंड हमें उन्हें पे करने हैं। नेक्स्ट है सुप्रिया की सैलरी है नाइनटीन थाउजेंड, वन थाउजेंड उन्होंने कैश के थ्रू लिया है एंड फोर थाउजेंड हमने उन्हें अकाउंट अपने अकाउंट से पे किया है, तो फोर प्लस वन फाइव हो गया, तो फाइव थाउजेंड नाइनटीन में से माइनस करेंगे फोर्टीन थाउजेंड और हमें उन्हें सैलरी पे करनी है। प्रदीप का देखिए सिक्सटीन थाउजेंड सैलरी है, जिसमें से कि उन्होंने थ्री थाउजेंड कैश में एंड फाइव थाउजेंड हमने अकाउंट के थ्रू उन्हें एडवांस दिया है। तो इसमें देखिए सिक्सटीन में से हम माइनस कर देंगे एट थाउजेंड, तो एट थाउजेंड उन्हें हमें सैलरी पे करनी है। अब देखिए उसके बाद देख लेते हैं संदीप की सैलरी ट्वेंटी थाउजेंड है। ट्वेंटी थाउजेंड में से उन्होंने सपोज कीजिए मंथ के मिड में उन्होंने टू थाउजेंड का बाय कैश एडवांस ले लिया और सिक्स थाउजेंड उन्होंने मंथ के एंड में एडवांस ले लिया, तो six plus two eight thousand हो गया, ट्वेंटी थाउजेंड उनकी सैलरी थी। तो अब हमें कितना पे करना है, उन्हें ट्वेल्व थाउजेंड पे करना है। विवेक की सैलरी है ट्वेंटी वन थाउजेंड, जिसमें कि उन्होंने वन थाउजेंड रुपीज़ मंथ के मिड में कैश एडवांस ले लिया and five thousand by account उन्होंने एडवांस लिया है, तो टोटल सिक्स थाउजेंड का उन्होंने एडवांस लिया है। ट्वेंटी वन में से सिक्स माइनस करेंगे तो फिफ्टीन थाउजेंड और उन्हें सैलरी देनी है। टोटल देखिए यहाँ पे सैलरी टोटल यहाँ पे जो हो रही है हमारी जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं सारे की टोटल सैलरी यहाँ पे हमने one lakh seventy eight thousand हो रहा है। इसका फॉर्मूला आप कैसे लगाएंगे, इक्वल टू सम करेंगे एंड ब्रैकेट में आप सेलेक्ट कर लेंगे एंड ब्रैकेट क्लोज कर देंगे। देखिए one lakh seventy eight thousand total per month हमारी सैलरी जा रही है सारे एम्प्लॉयज़ को।
Advance by cash भी हम इक्वल कर लेते हैं, इक्वल टू सम करेंगे, ब्रैकेट ओपन करेंगे, सारा सेलेक्ट कर लेंगे, ब्रैकेट क्लोज कर देंगे। तो टोटल देखिए एटीन थाउजेंड हमने बाय कैश में एडवांस दिया है। इसी तरीके से बाय अकाउंट हमने एडवांस कितना दिया है उसको भी सम अप कर लेते हैं। इक्वल टू सम करेंगे, ब्रैकेट क्लोज कर ओपन करेंगे, सेलेक्ट करके ब्रैकेट क्लोज कर देंगे। फोर्टी फोर थाउजेंड हमने बाय अकाउंट सैलरी एडवांस दी है। अब कितनी रिमेन होती है वो भी देख लेते हैं। इक्वल टू सम करेंगे, सारा सेलेक्ट करके हम ब्रैकेट जो है क्लोज कर देंगे। वन लैख सिक्सटीन थाउजेंड हमें अभी देना है। तो ये टोटल हमारी सैलरी है one lakh seventy eight thousand जो हम मंथली देते हैं, जिसमें कि हमने कैश में और अकाउंट में जो दिया है वो, और ये वाला जो आप तीनों प्लस करेंगे इक्वल टू मैं आपको एक शो करती हूँ। तीनों को आपको प्लस करना है, जो आपने कैश में एडवांस दिया है, जो आपने अपने अकाउंट के थ्रू दिया है और जो आपका पेबल सैलरी हो रहा है। तीनों को प्लस करने के बाद देखिए one lakh seventy eight thousand जो कि हमारा मंथली सैलरी निकल के आ रहा था सारे एम्प्लॉयज़ को, हम पूरे मंथ में one lakh seventy eight thousand देते हैं। तो कुछ इस टाइप का सैलरी शीट आप प्रिपेयर कर लीजिए। मैं यहाँ, मैंने यहाँ पे आपको टेन एम्प्लॉयज़ का एज एग्जांपल दिया है। आपका फोर्टी अगर एम्प्लॉयज़ हैं तो आप नीचे ऐड ऑन करते जाइए और फॉर्मूला सेम रहेगा। इस तरीके से आप मेंटेन कर सकते हैं। अब चलिए देख लेते हैं कि इन सारे कंडीशन को हम टैली में कैसे मेंटेन करेंगे, कैसे हम इसका अकाउंट ट्रीटमेंट मेंटेन करेंगे टैली में। गेटवे ऑफ टैली से सबसे पहले हम एक कॉमन ग्रुप लेजर क्रिएट कर लेंगे, जिसमें हम सारे एम्प्लॉयज़ सैलरी के अकाउंट को क्रिएट करेंगे और उसमें मेंटेन करेंगे। तो गेटवे ऑफ टैली से ग्रुप पे क्लिक कीजिए। ग्रुप पे क्लिक करने के बाद मैंने ऑलरेडी वो वाला जो लेजर है वो क्रिएट कर लिया है, मैं आपको शो करती हूँ। आपको कौन सा ग्रुप क्रिएट करना है, सैलरी एंड वेजेस का आपको ग्रुप क्रिएट करना है, जो कि अंडर में आएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के। एंड जितने भी अपने सारे एम्प्लॉयज़ की अकाउंट क्रिएट करेंगे हम सारा सैलरी एंड वेजेस के अंडर में क्रिएट करेंगे, जो कि अंडर है इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के। हमारा जो सैलरी अकाउंट होता है वो अल्टीमेटली कंपनी के लिए क्या होता है, एक्सपेंस होता है, तो इसीलिए हम इसको अंडर इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के रखेंगे। अब चलिए हम सारे एम्प्लॉयज़ के लेजर क्रिएट कर लेते हैं। वन बाय वन सारे लेजर हम क्रिएट कर लेंगे। एम्प्लॉयज़ के नेम वाइज लेजर जो है वो क्रिएट करेंगे, क्योंकि हम अकाउंटिंग मेंटेन कर रहे हैं लेजर वाइज। तो सबसे पहले हम लेजर क्रिएट कर लेते हैं सुनीता सैलरी अकाउंट, जो कि आएगा अंडर सैलरी एंड वेजेस। देखिए मैंने सैलरी एंड वेजेस का इसीलिए बनाया था ग्रुप, क्योंकि हम ये सारे जो लेजर हैं वो अंडर सैलरी एंड वेजेस के अंडर में क्रिएट करेंगे। सेकेंड लेजर हम क्रिएट करेंगे सुनील सैलरी अकाउंट। देखिए इसको भी हम किसके अंडर रखेंगे, सैलरी एंड वेजेस के अंडर रखेंगे, जो वन बाय वन सारे लेजर्स हम क्रिएट कर लेंगे। Sangeeta salary account under again ये जाएगा सैलरी एंड वेजेस के, जो कि अंडर अल्टीमेटली ये इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के आएगा। उसके बाद नेक्स्ट लेजर क्रिएट कर लेते हैं सुप्रिया सैलरी अकाउंट, नेक्स्ट है उसके बाद प्रदीप। प्रदीप का भी हम लेजर क्रिएट कर लेते हैं। आपके जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं, अगर आप Employees wise आप अकाउंट मेंटेन करना चाहते हैं तो आपको उनके पर्सन के नेम के साथ आपको सैलरी अकाउंट क्रिएट करना होगा। तो यहाँ पे मैंने टेन एग्जांपल्स लिए हैं, तो टेन में लेज़र क्रिएट कर रही हूँ। अगर आप फोर्टी एम्प्लॉयज़ हैं आपके पास तो आप फोर्टी लेजर क्रिएट कीजिए और नेम वाइज Employee wise आप उसको मेंटेन कर सकते हैं। इस तरीके से हमने सारे अपने एम्प्लॉयज़ के सैलरी अकाउंट ओपन कर लिए हैं Tally under salary and wages के, जो कि अल्टीमेटली इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के अंडर में आता है। अब देखिए, अब नेक्स्ट मूव हम करते हैं एडवांस। देखिए, हम जब एडवांस देते हैं अपने एम्प्लॉयज़ को, एम्प्लॉयज़ हमारी जब डिमांड करती है कि हमें एडवांस चाहिए, तो उसके लिए हमें क्या करना होता है, एक सेपरेट लेजर बनाना होता है जिसमें कि हम एडवांस की सारी डिटेल को मेंटेन करते हैं। तो हमें क्या करना होगा, जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं उनके नाम से अगर आप चाहते हैं एडवांस वाला लेजर बनाना तो आप उनके नाम से बना सकते हैं। अगर आप एक कॉमन लेजर बनाना चाहते हैं तो आप बना सकते हैं, सैलरी एडवांस अकाउंट के नाम से भी बना सकते हैं। बट यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, Employees नेम वाइज हम यहाँ पे अकाउंट मेंटेन कर रहे हैं, तो हमें सारे एम्प्लॉयज़ के एडवांस वाले लेजर क्रिएट करने होंगे। यहाँ पे देखिए सुनीता एडवांस सैलरी अकाउंट हमें क्रिएट करना है, हमने कर लिया। सेकेंड हम क्रिएट कर लेते हैं Sunil advance salary account. Under ये किसके जाएगा, लोन एंड एडवांसेस असेट्स के अंडर में जाता है। जो भी हम किसी भी एम्प्लॉय को अगर हम एडवांस देते हैं तो वो किसके अंडर में जाता है, लोन एंड एडवांस असेट्स के अंडर में हम उसको मेंटेन करते हैं, जो कि करेंट असेट्स के अंडर में आता है। देखिए कोमल एडवांस सैलरी अकाउंट हमने क्रिएट कर लिया अंडर लोन एंड एडवांस के लेजर के अंडर में। नेक्स्ट हम क्रिएट कर लेते हैं Sangeeta advance salary account. Advance को आप शॉर्टकट में ए डी बी भी लिख सकते हैं, सो that इससे लेजर का नेम है छोटा हो जाएगा। अंडर आप इसको लेंगे लोन एंड एडवांस अकाउंट के अंडर में लेना है आपको। क्रिएट कर लेते हैं Suresh advance salary account, under ये आएगा लोन एंड एडवांस असेट्स के। एल्ट ए प्रेस करके आप इसको एक्सेप्ट कर सकते हैं लेजर। अगर आप Employees wise नहीं मेंटेन करना चाहते तो आप कॉमन लेजर क्रिएट करके भी मेंटेन कर सकते हैं। एक कॉमन लेजर आप क्रिएट कर लेंगे सैलरी अकाउंट का और एक कॉमन लेजर क्रिएट कर लेंगे आप सैलरी एडवांस अकाउंट का। तो इस तरीके से आपको अगर कॉमन लेजर क्रिएट करना है तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। अब देखिए हमने सारे लेजर्स क्रिएट कर लिए, एम्प्लॉय के भी क्रिएट कर लिए और जो एडवांस वाले अकाउंट है वो भी हमने क्रिएट कर लिए। अब सपोज़ कीजिए एम्प्लॉय आपसे डिमांड करता है कि जी हमें वन थाउजेंड रुपीज़ या फिर टू थाउजेंड रुपीज़ कैश में एडवांस दे दीजिए, तो उसकी अकाउंटिंग चलिए हम एंट्री करके देख लेते हैं कैसे करेंगे। गेटवे ऑफ Tally से आप वी प्रेस कीजिए। वी प्रेस करने के बाद आपको पेमेंट वाला वाउचर चूज़ करना है क्योंकि आप पेमेंट कर रहे हैं। डेट आप चूज़ कर लीजिए जिस डेट में आप पेमेंट कर रहे हैं।
तो चलिए एंट्री स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम सुनीता का लेजर सेलेक्ट कर लेते हैं। आपको देखिए यहाँ पे सुनीता नाम से दो लेजर शो हो रहा होगा, एक सुनीता एडवांस सैलरी अकाउंट से और सेकंड जो है सुनीता सैलरी अकाउंट से। तो आप सुनीता को अभी इस टाइम क्या पे कर रहे हैं, एडवांस पे कर रहे हैं। तो हमने देखिए स्टार्टिंग में दो लेजर बनाया था, एक सुनीता की सैलरी के लिए अकाउंट बनाया था और एक एडवांस के लिए बनाया। तो हम एडवांस पे कर रहे हैं, इसलिए हम एडवांस वाला लेजर चूज़ करेंगे। हमने कितना कैश में एडवांस पे किया है, one thousand rupees. One thousand rupees आप डेबिट कर लेंगे। अगेन आपको डेबिट चूज़ करना है। नेक्स्ट देखिए सुनील का हम चूज़ कर लेंगे। सुनील ने कितना लिया है, टू थाउजेंड रुपीज़ एडवांस लिया है। तो सुनील का लेजर हम सेलेक्ट कर लेंगे। अगेन हम ध्यान से हमें चूज़ करना है, एडवांस वाला लेजर ही चूज़ करना है क्योंकि हम एडवांस पे कर रहे हैं। तो टू थाउजेंड का एडवांस हम पे कर रहे हैं। देखिए जैसे ही आप टू थाउजेंड यहाँ फिल करेंगे, करेंट बैलेंस पहले ज़ीरो था, बट टू थाउजेंड फिल करने के बाद वो डेबिट में टू थाउजेंड आपको शो हो रहा है। तो इस तरीके से नेक्स्ट देख लेते हैं, कोमल का देख लेते हैं। कोमल एडवांस सैलरी अकाउंट आप चूज़ करेंगे। करेंट बैलेंस देखिए यहाँ पे ज़ीरो शो हो रहा है, बट जैसे ही आप ये अमाउंट यहाँ पे फिल करेंगे थ्री थाउजेंड, देखिए करेंट बैलेंस थ्री थाउजेंड डेबिट में आपको शो हो रहा है। अब नेक्स्ट देखिए संगीता ले लेते हैं। संगीता ने कितना एडवांस लिया है, संगीता एडवांस सैलरी अकाउंट हम चूज़ करेंगे। एंड यहाँ पे देखिए कितना लिया है संगीता ने, टू थाउजेंड रुपीज़ एडवांस लिया है, तो टू थाउजेंड हम यहाँ पे फिल कर लेंगे। अगेन हम डेबिट करते जाएंगे वन बाय वन, इस तरीके से आपको डेबिट करते जाना है। ये मैं आपको कंसोलिडेट एंट्री बता रही हूँ, एक ही एंट्री में आप सारी एंट्री कर सकते हैं। तो अब नेक्स्ट देख लेते हैं, संजय ने कितना एडवांस लिया है, वन थाउजेंड रुपीज़ का, तो वन थाउजेंड रुपीज़ हम यहाँ पे एंटर करेंगे। अगेन हम डेबिट चूज़ करेंगे और नेक्स्ट एम्प्लॉय का नेम हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे, सुरेश। सुरेश ने कितना एडवांस लिया है, टू थाउजेंड रुपीज़ का। अब देखिए नेक्स्ट हम डेबिट कर लेते हैं। नेक्स्ट कौन सी पार्टी है, सुप्रिया। सुप्रिया ने कितना एडवांस लिया है, वन थाउजेंड रुपीज़ का। तो हमें यहाँ पे जाके Supriya advance salary account choose करना है। आपको ध्यान से एडवांस वाला लेजर ही चूज़ करना है। अगर बाय मिस्टेकली आपने सैलरी वाला अकाउंट चूज़ कर लिया तो सारा अकाउंट आपका बेकार हो जाएगा और एडवांस की जगह पे वो सैलरी अकाउंट में चला जाएगा वो अमाउंट। सो इसीलिए आपको केयरफुली एडवांस वाला लेजर ही चूज़ करना है। क्या हम डेबिट करेंगे, संदीप। संदीप का, संदीप जैसे ही आप संदीप टाइप करेंगे आपको ऑलवेज टू लेजर दिखेगा, एक तो सैलरी वाला दिखेगा, एक एडवांस वाला दिखेगा। तो आपको एडवांस वाला ही चूज़ करना है, मैं बार बार आपको बता रही हूँ। आप देखिए विवेक का हम चूज़ कर लेते हैं लास्ट में, विवेक एडवांस सैलरी अकाउंट, तो विवेक ने वन थाउजेंड रुपीज़ का एडवांस लिया था। अब एंड में आप क्या करेंगे, क्रेडिट, आप एंड में कैश क्रेडिट करेंगे क्योंकि आप कैश में सारा एडवांस आपने पे किया है, इसलिए आप कैश वाला लेजर यहाँ से चूज़ करेंगे। अब देखिए जो टोटल अमाउंट आपको शो हो रहा है एटीन थाउजेंड शो हो रहा है। तो चलिए हम अपने एक्सेल शीट में देख लेते हैं कितना है। तो यहाँ पे देखिए टोटल जो एडवांस है कैश में जो हमने दिया है एटीन थाउजेंड दिया है और ये अमाउंट हमारा जो एंट्री के साथ मैच हो रहा है, इट मीन्स हमने जो एंट्री की है वो राइट है। तो इस तरीके से आप एक अप्रॉक्स रैंडमली एक चेकआउट कर सकते हैं कि आपने जो एंट्री की है वो सही की है। अब इस एंट्री को एक्सेप्ट कर लेंगे। अब देखिए आपने जो कैश में एडवांस पे किया था वो सारी एंट्रीज आपने कर ली। उसके बाद देखिए नेक्स्ट हम देख लेते हैं जो हमने अकाउंट से अपने जो मंथ के एंड में कई बारी क्या होता है एम्प्लॉय कहते हैं ट्वेंटी फिफ्थ को या फिर twenty six of every month वो कहते हैं कि हमें थोड़ा सा एडवांस और दे दीजिए। तो आपने कुछ एडवांस अगर आपने अकाउंट के थ्रू पे किया है उसकी हम ट्रीटमेंट कैसे करेंगे और उसकी एंट्री कैसे करेंगे, चलिए उसको देख लेते हैं। सुनीता का हम यहाँ पे चूज़ कर लेंगे, सुनीता एडवांस सैलरी अकाउंट। तो जो अब देखिए यहाँ पे आपको करेंट बैलेंस में वन थाउजेंड रुपीज़ शो हो रहा होगा। तो वन थाउजेंड रुपीज़ इनके एडवांस अकाउंट में इसलिए शो हो रहा है क्योंकि हमने जो वन थाउजेंड रुपीज़ का कैश में इनको एडवांस दिया था वो यहाँ पे शो हो रहा है। अब यहाँ पे देखिए हम अपने अकाउंट के थ्रू एडवांस पे कर रहे हैं इनको, तो वो वाला अमाउंट जैसे ही हम यहाँ पे फिल करेंगे वो वाला अमाउंट इसमें ऐड हो जाएगा। तो सुनीता को जो हमने अब एडवांस दिया है मंथ के एंड में चेक के थ्रू अपने बैंक के थ्रू जो दिया है, अपने अकाउंट के थ्रू फाइव थाउजेंड दिया है। अब देखिए पहले ये वन थाउजेंड शो हो रहा था, लेकिन इसको ऐड करने के बाद सिक्स थाउजेंड हो गया। इट मीन्स पहला वन थाउजेंड वाला और अभी फाइव थाउजेंड वाला सिक्स थाउजेंड हो गया। इसी तरीके से सुनील वाला हम देख लेते हैं। सुनील का देखेंगे आप, सुनील ने सेवन थाउजेंड का लिया है एडवांस। पहले उसका देखिए टू थाउजेंड उन्होंने कैश में एडवांस लिया था और उसके बाद seven thousand, seven and two nine thousand आपको यहाँ पे डेबिट में शो हो रहा है। इंक्रीज़ हो जाता है, प्लस हो जाता है, जो भी आप एडवांस देंगे तो उनके एडवांस वाले अकाउंट में प्लस हो जाएगा। अब कोमल का हम देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे थ्री थाउजेंड हमने उन्हें अपने अकाउंट से पे किया है और थ्री थाउजेंड ऑलरेडी उन्होंने कैश में लिया हुआ है, तो थ्री थ्री यहाँ पे आपको सिक्स थाउजेंड उनके अकाउंट में ऐड हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए संगीता ने फोर थाउजेंड का लिया, तो संगीता एडवांस सैलरी वाला ही आपको यहाँ पे लेजर चूज़ करना है। पहले उन्होंने टू थाउजेंड का कैश में लिया था इसलिए टू थाउजेंड शो हो रहा है। अब वो फोर थाउजेंड अकाउंट के थ्रू लेनी है, तो यहाँ पे देखिए आपको प्लस हो जाएगा, सिक्स थाउजेंड हो जाएगा, four plus two six thousand हो जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट देख लेते हैं संजय। संजय ने कितने का लिया है, थ्री थाउजेंड का। तो Sanjay advance salary account choose कर लीजिए आप। अब देखिए संजय ने पहले वन थाउजेंड रुपीज़ का कैश में लिया था, अब वो अकाउंट के थ्रू हम उनको कितना पे कर रहे हैं, सिक्स थाउजेंड पे कर रहे हैं, तो six plus one seven thousand यहाँ पे शो हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो अब देखिए संजय ने सॉरी थ्री थाउजेंड का लिया था, तो हम यहाँ पे थ्री थाउजेंड कर देते हैं, थ्री थाउजेंड हम कर देंगे। एंड नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट हम अगेन डेबिट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, नेक्स्ट है सुरेश। सुरेश ने कितने का लिया है एडवांस, टू थाउजेंड का। तो सुरेश का हम लेजर चूज़ करेंगे। देखिए यहाँ पे टू थाउजेंड आपको ऑलरेडी शो हो रहा है जो कि उन्होंने कैश में लिया था, और टू थाउजेंड अगेन उन्होंने अकाउंट के थ्रू लिया है, तो फोर थाउजेंड उनके अकाउंट में सब सबमिट हो गए हैं, जमा हो गए हैं। अब देखिए सुप्रिया वाला चूज़ कर लेते हैं। Supriya advance salary account choose करना है आपको। वन थाउजेंड उन्होंने कैश में लिया था और फोर थाउजेंड उन्होंने अभी अकाउंट के थ्रू लिया है। प्रदीप चूज़ कर लेते हैं। प्रदीप ने कितना लिया है, फाइव थाउजेंड का अकाउंट अकाउंट के थ्रू एडवांस लिया है। तो प्रदीप एडवांस सैलरी अकाउंट जो है देखिए वन थाउजेंड थ्री थाउजेंड पहले का शो हो रहा है और अभी उन्होंने फाइव थाउजेंड लिया, टोटल एट थाउजेंड वो एडवांस ले चुके हैं।
संदीप का देख लेते हैं, संदीप ने सिक्स थाउजेंड का लिया है। संदीप एडवांस सैलरी अकाउंट हम चूज़ करेंगे एंड सिक्स थाउजेंड अकाउंट में उनके ऐड कर देंगे। तो पहले उन्होंने टू थाउजेंड का लिया था, अभी उन्होंने थ्री सिक्स थाउजेंड का लिया है, तो टोटल ये एट थाउजेंड हो गया है। अब नेक्स्ट और लास्ट देख लेते हैं विवेक का। तो विवेक ने कितना लिया है, फाइव थाउजेंड का एडवांस लिया है। अब उसके बाद देखिए आपको क्रेडिट क्या करना है। पहले आपने कैश के थ्रू किया था इसलिए आपने कैश को क्रेडिट किया था। अब जो आप पेमेंट कर रहे हैं एडवांस की वो बैंक के थ्रू कर रहे हैं, अपने अकाउंट के थ्रू कर रहे हैं, इसलिए आप यहाँ पे क्या चूज़ करेंगे, अपना बैंक नेम चूज़ करेंगे। बिकॉज आपने जो एडवांस पे किया है अपने बैंक के थ्रू पे किया है, तो यहाँ पे ऑल बैंक डिटेल्स आप फिल कर लीजिए, चेक नंबर एंड ऑल। अब देखिए नरेशन आप फिल कर लीजिए, being advance salary paid for the month of month यहाँ पे मेंशन कर दीजिए, सो दैट ये अंडरस्टैंडिंग के लिए हो जाता है कि फॉर विच मंथ आपने एडवांस पे किया है। अब देखिए हमने यहाँ पे कैश वाला जो एडवांस पे किया था उसकी कंसोलिडेट एंट्री की, एंड जो हमने अपने बैंक अकाउंट के थ्रू अपने अकाउंट के थ्रू जो एडवांस पे किया हमने दोनों एंट्री कर ली। देन नेक्स्ट देख लेते हैं कोमल का देख लेते हैं, इनका टोटल जो एडवांस शो हो रहा है सिक्स थाउजेंड शो हो रहा है। तो कोमल एडवांस सैलरी का लेजर हम ओपन कर लेते हैं। देखिए लेजर ओपन हो गया है और टोटल यहाँ पे जो एडवांस शो हो रहा है सिक्स थाउजेंड शो हो रहा है। तो आप ये मत सोचिए कि आपने कंसोलिडेट एंट्री की है तो आपको शो नहीं होगा। अगर आप एक कंसोलिडेट सिंगल एंट्री भी करेंगे तो भी आप लेजर में जा जा के देखेंगे तो सारे एम्प्लॉयज़ के लेजर में आपको वो शो होगा। अब देखिए संजय एडवांस अकाउंट हम देख लेते हैं, यहाँ पे फोर थाउजेंड शो हो रहा है टोटल। देखिए संजय का फोर थाउजेंड शो हो रहा है। इसी तरीके से सुप्रिया का देख लेते हैं, सुप्रिया का एडवांस सैलरी अकाउंट हम ओपन कर लेंगे एंड देखिए सुप्रिया में आपको यहाँ पे Supriya advance salary account open हो गया है, फाइव थाउजेंड, देखिए फाइव थाउजेंड यहाँ पे शो हो रहा है। तो इस तरीके से आप कंसोलिडेट एंट्री करने के बाद अगर एक एक का देखना चाहें, पर्टिकुलर किसी एम्प्लॉयज़ का किसी स्टाफ का देखना चाहें तो आप देख सकते हैं कितना आपने टोटल एडवांस किस मंथ में दिया है। तो चलिए अब देख लेते हैं कि बैलेंस शीट में वो जो सैलरी एडवांस हमने एंट्री की थी वो एंट्री कहाँ पे शो होगी। बैलेंस शीट में जाएंगे, करेंट असेट्स के अंदर में आपको देखिए लोन एंड एडवांस असेट्स का एक लेजर मिलेगा, वहाँ पे आपको सिक्सटी टू थाउजेंड शो हो रहा है, उस पर एंटर प्रेस कीजिए। अब देखिए एक्सेल शीट में हम देख लेते हैं टोटल ग्रैंड टोटल जो हमने पूरे मंथ में अपने सारे एम्प्लॉयज़ को जो एडवांस दिया था सिक्सटी टू थाउजेंड का है। यहाँ टैली में भी हमारा सिक्सटी टू थाउजेंड शो हो रहा है। इट मीन्स हमारा जो है मैच हो रहा है, हमने जो एंट्री की है वो सही की है, प्रॉपर की है। यहाँ पे आप सारा एम्प्लॉयज़ वाइज ब्रेकअप देख सकते हैं, किस एम्प्लॉय को कितना आपने एडवांस दिया है, यहाँ पे आप एम्प्लॉयज़ वाइज देख सकते हैं। ये लेजर बनाने का यही हमें बेनिफिट होता है कि हम डिटेल देख सकते हैं किस एम्प्लॉय को हमने कितना कितना एडवांस दिया है या फिर हमने कितना कैश में एडवांस दिया है, वो सारी चीज़ें हम यहाँ से एनालाइज कर सकते हैं। अब देखिए क्या होता है कि हम अपने एम्प्लॉयज़ को जो एडवांस देते हैं, या फिर कैश में देते हैं या फिर अपने अकाउंट्स के थ्रू देते हैं। उसमें क्या होता है, अब जो एम्प्लॉयज़ की जो सैलरी होती है उससे हमने जो एडवांस दिया है उससे माइनस करके उनकी जो एक्चुअल सैलरी होती है वो हमें एक सैलरी पेबल की एंट्री खड़ी करनी होती है। मंथ के एंड में हम उसकी जो एंट्री करते हैं और मंथ के स्टार्टिंग में जो उनकी सैलरी पेबल होती है, जो बैलेंस सैलरी होती है, वो हम रिलीज़ करते हैं। यहाँ पे देखिए जो एडवांस हमने दिया है, या फिर वो कैश के थ्रू हो या फिर अकाउंट के थ्रू हो, टोटल एडवांस में से आप टोटल सैलरी में से एडवांस माइनस करेंगे और जो रिमेनिंग बैलेंस होगा वो आपका सैलरी पेबल होगा। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, अकाउंट को मेंटेन करने के लिए एक प्रोविजनल एंट्री पास की जाती है जो कि मंथ के एंड में की जाती है। तो उस तरीके से क्या होता है, हम अपने अकाउंटिंग को बैलेंस करते हैं, मेंटेन करते हैं। तो देखिए हम एक एडजस्टमेंट की एंट्री पास करेंगे, एडजस्ट करेंगे इन सारे चीज़ों को कि कितनी सैलरी थी, कितना एडवांस हमने दिया और कितना अब हमें उन्हें देना है। तो जनरल वाउचर में उसकी एंट्री करेंगे मंथ के एंड में। सुनीता की देखिए यहाँ पे जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं उनकी कितनी सैलरी थी और कितना यहाँ पे हम वो पहले एंट्री करेंगे। सबसे पहले हमें क्या करना है, कितनी सैलरी थी वो हमें एंट्री करनी है सुनीता की। अब देखिए हमें यहाँ पे क्या चूज़ करना है, पहले हमें एडवांस दिया था इसलिए हमें हमने एडवांस वाला लेजर चूज़ किया था। अब हमें क्या करना है, अपने अकाउंटिंग को मेंटेन करने के लिए, उसको अकाउंटिंग को प्रॉपर करने के लिए हमें एक जनरल वाउचर के थ्रू अब एडजस्ट करनी है सारी एंट्रीज़ को। तो यहाँ पे हम क्या चूज़ करेंगे, सुनीता का सैलरी अकाउंट चूज़ करेंगे। अब सैलरी कितनी है सुनीता की, फिफ्टीन थाउजेंड। तो आपको पूरी सैलरी लेनी है, जितनी भी सुनीता की सैलरी होगी वहाँ पे आप फिल करेंगे। सुनील सैलरी अकाउंट, आप ध्यान दीजिए यहाँ पे आपको सैलरी अकाउंट चूज़ करना है। तो सुनील की सैलरी कितनी है, ट्वेंटी थाउजेंड। अगेन कोमल की कितनी सैलरी है, तो यहाँ पे आप डेबिट करते जाइए one by one. Komal salary account twelve thousand salary है इनकी। नेक्स्ट है संगीता, संगीता सैलरी अकाउंट, संगीता की कितनी सैलरी है, सेवनटीन थाउजेंड, तो सेवनटीन थाउजेंड फील कर लेंगे। एंड देन संजय की एटीन थाउजेंड है, तो संजय सैलरी अकाउंट एटीन थाउजेंड से डेबिट हो जाएगा। इस तरीके से क्या होगा, हम इसकी बुकिंग कर रहे हैं। ये एंट्री के थ्रू हम क्या करते हैं, इस एंट्री के थ्रू हम बुकिंग करते हैं। तो ये सैलरी की हम बुकिंग कर रहे हैं। एंड देन नेक्स्ट लेजर हम चूज़ कर लेंगे सुरेश का। तो यहाँ पे सुरेश सैलरी अकाउंट आपको चूज़ करना है। कितनी सैलरी है सुरेश की, देखिए यहाँ पे आपको दो लेजर शो होगा, एक एडवांस का और एक सैलरी वाला। तो आप गलती से भी एडवांस वाला लेजर मत चूज़ कीजिएगा, अदरवाइज़ आपकी अकाउंटिंग जो है इसकी ख़राब हो जाएगी। तो आपको केयरफुली जो सैलरी की आप जो एंट्री करते हैं, एंड ऑफ द मंथ आप जो भी एंट्री एडजस्टमेंट वाली एंट्री करते हैं आपको केयरफुली करना होता है। तो केयरफुली आराम से आप कीजिएगा सो दैट मिस्टेक ना हो, क्योंकि एक मिस्टेक हो जाती है तो उसको सर्च करने में, फाइंड करने में बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है। आप अकाउंटिंग का वर्क कर रहे होंगे तो आपको पता होगा कि एक भी लेजर अगर गलत हो जाए तो बहुत मुश्किल होता है उस लेजर को फाइंड करना एंड उस मिस्टेक को फाइंड करना।
नेक्स्ट देखिए, जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं, आप सारे एम्प्लॉयज़ की सैलरी अकाउंट में वो वो सैलरी आप डेबिट करते जाएंगे। सुप्रिया की सैलरी अकाउंट देखिए, यहाँ पे करेंट बैलेंस ज़ीरो शो हो रहा है। जैसे ही मैं यहाँ पे सुप्रिया के अकाउंट में नाइनटीन थाउजेंड डालूंगी तो देखिए करेंट बैलेंस नाइनटीन थाउजेंड से इंक्रीज़ हो जाएगा। प्रदीप की है, देखिए प्रदीप की कितनी सैलरी है, sixteen thousand. Pradeep salary account debit कर लेंगे हम सिक्सटीन थाउजेंड से, सिक्सटीन थाउजेंड डेबिट कर लीजिए। आपके कंपनी में कितने भी एम्प्लॉयज़ हैं इस तरीके से आप वन बाय वन बुक करते जाइए। यहाँ पे मैंने टेन का एग्जांपल लिया है, आप ट्वेंटी भी, थर्टी भी, फोर्टी भी ऐड कर सकते हैं, बट आप केयरफुली एंट्री कीजिए। अगर आप कंसोलिडेट एंट्री कर रहे हैं तो आपको केयरफुली एंट्री करनी पड़ेगी, अदरवाइज़ अगर एक मिस्टेक हो जाएगी तो आपको सारी इतनी बड़ी एंट्री होती है, सारी एंट्री आपको चेक करनी पड़ जाएगी। अब देखिए किसकी हमने एंट्री कर ली, संदीप की हमने एंट्री कर ली है। अब उसके बाद एंड में हम विवेक की एंट्री कर लेते हैं। विवेक की कितनी सैलरी है, विवेक सैलरी अकाउंट हम चूज़ कर लेंगे। ट्वेंटी वन थाउजेंड विवेक की सैलरी है। विवेक सैलरी अकाउंट ट्वेंटी वन थाउजेंड से डेबिट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे हमारे टेन एम्प्लॉयज़ थे, टेनों एम्प्लॉयज़ की हमने यहाँ पे बुकिंग कर ली है सैलरी की। टोटल सैलरी देखिए one lakh seventy eight thousand है। यहाँ पे देखिए आपको शो हो रहा होगा one lakh seventy eight thousand debit side में। इट मीन्स हमने एंट्री सही की है, यहाँ तक एंट्री हमारी सही हो चुकी है। अब देखिए हमने एम्प्लॉयज़ की सैलरी बुक कर ली है। उसके बाद हमने जो एम्प्लॉयज़ को एडवांस दिया था वो हमें यहाँ पे अब करना होगा क्रेडिट। अब हम क्या करेंगे, वन बाय वन हम सारे एडवांस को यहाँ पे क्रेडिट करते जाएंगे। तो अब चलिए क्रेडिट कर लेते हैं। यहाँ पे आप क्रेडिट वाला लेजर चूज़ कर लीजिए। सबसे पहले हम स्टार्टिंग से कर, करना स्टार्ट करते हैं। सुनीता का देखिए यहाँ पे टोटल जो एडवांस है वो हम यहाँ पे एडजस्ट करते जाएंगे। सुनीता, अब यहाँ पे आपको ध्यान देना है, यहाँ पे अब एडवांस वाला लेजर आप चूज़ करेंगे क्योंकि हमने अभी सैलरी की बुकिंग कर दी। अब हम एडवांस इसमें एडजस्ट करेंगे मंथ में हम, क्योंकि हम एडजस्टमेंट की एंट्री कर रहे हैं तो पूरी सैलरी बुकिंग करने के बाद हम अब करेंगे एडजस्टमेंट करेंगे। एडवांस कितना कितना एडवांस किस किस ने लिया है, तो Sunita advance salary account total कितना सुनीता ने लिया था, सिक्स थाउजेंड लिया था। अगेन हम क्रेडिट करते जाएंगे वन बाय वन हम क्रेडिट। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं अब जो करेंट बैलेंस है ज़ीरो हो गया है। पहले सुनीता ने सिक्स थाउजेंड अकाउंट से हमने डेबिट किया था जब सुनीता ने एडवांस लिया था। अब हम यहाँ पे एडजस्ट कर ले कर रहे हैं, इसलिए सुनीता का अकाउंट जो है वो नील हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। सेकेंड देखिए सुनील का हम देख लेते हैं। सुनील ने कितना एडवांस लिया है, आपको सुनील का एडवांस वाला लेजर चूज़ करना है। Sunil advance salary account, Sunil ने यहाँ पे नाइन थाउजेंड की एडवांस लिया था तो नाइन थाउजेंड आप यहाँ पे क्रेडिट कर देंगे। जैसे ही आप क्रेडिट करेंगे सुनील का जो एडवांस वाला लेजर है वो ज़ीरो हो जाएगा, नील हो जाएगा। अब उसके बाद देखिए नेक्स्ट हम कर लेते हैं, कोमल का कर लेते हैं। कोमल ने कितना लिया था? सिक्स थाउजेंड का टोटल एडवांस लिया था, जिसमें कि कैश एंड अकाउंट दोनों इंक्लूड है। तो यहाँ पे Komal advance salary account choose कर लेंगे, टोटल सिक्स थाउजेंड अमाउंट डालेंगे एंड करेंट बैलेंस यहाँ पे नील होते जाएगा, ज़ीरो होते जाएगा। नेक्स्ट संगीता ने कितना एडवांस लिया था? टोटल सिक्स थाउजेंड का। तो Sangeeta advance salary account choose करना है, अमाउंट यहाँ पे फिल कर लीजिए जितना भी अमाउंट लिया है। देखते जाइए आप यहाँ पे ज़ीरो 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 होते जा रहा है जैसे जैसे हम एडवांस एडजस्ट कर रहे हैं। संजय ने कितना एडवांस लिया था? फोर थाउजेंड का। तो Sanjay advance salary account four thousand यहाँ पे आप क्रेडिट कर लीजिए। इस तरीके से वन बाय वन आपको क्रेडिट करते जाना है जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं आपके, और जिसने जिसने जितना जितना एडवांस लिया है उतने उतने अमाउंट से आप यहाँ पे क्रेडिट करते जाएंगे। जैसे ही आप क्रेडिट करेंगे करेंट बैलेंस आप देखेंगे यहाँ पे नील होते जाएगा। तो इसीलिए हम यहाँ पे एडजस्टमेंट की एंट्री कर रहे हैं, वन बाय वन करते जाएंगे यहाँ पे हम। अब देखिए सुरेश का देख लेते, सुप्रिया का देख लेते हैं। सुप्रिया ने कितना लिया था? फाइव थाउजेंड का लिया था एडवांस, फाइव थाउजेंड हम यहाँ पे फिल कर लेंगे। प्रदीप ने कितने का लिया था? एट थाउजेंड का लिया था। तो प्रदीप के एडवांस सैलरी अकाउंट से हम उतना लेस कर देंगे क्रेडिट करके, तो यहाँ पे एट थाउजेंड यहाँ पे लेस हो जाएगा। एंड प्रदीप का एडवांस सैलरी अकाउंट नील हो चुका है। देखिए करेंट बैलेंस आपको ज़ीरो शो हो रहा होगा। संदीप का फाइव थाउजेंड एडवांस लिया था संदीप ने, संदीप एडवांस सैलरी अकाउंट को हम चूज़ करेंगे एंड क्रेडिट करेंगे एट थाउजेंड रुपीज़। लास्ट है विवेक, तो विवेक ने कितना लिया था? सिक्स थाउजेंड लिया था। तो सिक्स थाउजेंड से हम जो है इनका अकाउंट अगेन हम क्रेडिट कर देंगे। अब देखिए हमने सबसे पहले सैलरी की बुकिंग की एंड उसके बाद हमने जो एडवांस वाली थी सारे एम्प्लॉयज़ की एडवांस वाली देखिए सिक्सटी टू थाउजेंड आपको यहाँ पे शो हो रहा है, जो कि sixty two thousand total advance लिया गया था, वो वाला आपको टैली में वहाँ पे शो होगा। हमने सारी बुकिंग कर ली है, सिक्सटी टू थाउजेंड आपको शो हो रहा है। अभी भी देखिए एडजस्टमेंट हमारा डेबिट एंड क्रेडिट इक्वल नहीं हुआ है। अब हमें बैलेंस वाला यहाँ पे पेबल वाला करना है, जो हमें पे करना है वो वाला अब हम यहाँ पे एडजस्ट करेंगे। सबसे पहले हमने किया था सुनीता ने कितना सैलरी लिया है, फिफ्टीन थाउजेंड। उसके बाद जितना एडवांस लिया था वो हमने एडजस्ट किया। अब यहाँ पे हम पेबल वाली एंट्री करेंगे, तो पेबल के लिए हमें क्या करना होगा, जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं सारे एम्प्लॉयज़ के लिए पेबल की एंट्री क्रिएट करनी होगी, लेजर क्रिएट करना होगा। एल टू सी प्रेस करेंगे आप और Sunita salary payable account, payable मतलब अब उन्हें कितना हमें बैलेंस पे करना है वो वाला अकाउंट हम क्रिएट कर रहे हैं, जो कि अंडर करेंट लायबिलिटीज़ के आएगा। करेंट लायबिलिटी हमारी हो गई। अब हमें कितना देना है सुनीता को, ओनली नाइन थाउजेंड देना है, इसीलिए हम यहाँ पे एक सैलरी पेबल की लेजर क्रिएट करते हैं। अगर आप Employees wise करेंगे तो आप Employees wise क्रिएट करेंगे, अगर कॉमन लेजर क्रिएट करना है तो सैलरी पेबल अकाउंट आप क्रिएट कर सकते हैं।
नेक्स्ट देखिए नाइन थाउजेंड का जो था नाइन थाउजेंड हम यहाँ पे फिल कर लेंगे। नेक्स्ट हम क्रिएट कर लेते हैं सुनील का, तो सुनील का भी हम क्रिएट कर लेंगे। इसी तरीके से वन बाय वन आपको क्रिएट करते जाना है ledger. Sunil salary payable account, इसको भी हम किसमें अंडर में लेंगे, करंट लाइबिलिटीज़ के अंडर में आएगा, क्योंकि हमारी लाइबिलिटी है, जो बैलेंस अमाउंट है वो पे करने की हमारी लाइबिलिटीज़ है। इलेवन थाउजेंड हमें और इन्हें पे करना है। तो मंथ के एंड में ये प्रोविजनल एंट्री हम कर रहे हैं, क्योंकि मंथ के एंड में हम ये कर रहे हैं, ये हम अपनी करंट लाइबिलिटी को, अ, इंक्रीज़ कर रहे हैं। और अब जब हम नेक्स्ट मंथ में इनकी सैलरी, अ, रिलीज़ करेंगे तो वो जितनी पेबल हो रही है उतनी ही सैलरी हम रिलीज़ करेंगे, इसीलिए हम इसकी एडजस्टमेंट की entry every month of end करते हैं। अब देखिए संगीता के लिए भी हम क्रिएट कर लेंगे, Sangeeta salary payable account, again ये आएगा करेंट लाइबिलिटीज़ के अंडर में। एल्ट, एल्ट ए प्रेस करके आप इस एंट्री को एक्सेप्ट कर सकते हैं। कितनी सैलरी है संगीता की अब, इलेवन थाउजेंड है, बाकी का वो एडवांस ले चुकी हैं, इसलिए इनका अब जो रिमेनिंग सैलरी बच रही है इलेवन थाउजेंड बच रही है, इलेवन थाउजेंड ही हम पे करेंगे नेक्स्ट मंथ में। अब देखिए संजय सैलरी पेबल अकाउंट हम क्रिएट कर लेते हैं, अगेन ये आएगा करेंट लाइबिलिटीज़ के अंडर में। कितनी थी संजय की, फोर्टीन थाउजेंड सैलरी हम बुक कर लेंगे, क्योंकि फोर्टीन थाउजेंड इनका आउटस्टैंडिंग बैलेंस हो रहा है, बाकी एडवांस ले चुके हैं। उसके बाद नेक्स्ट हम देख लेते हैं सुरेश का, तो सुरेश सैलरी अकाउंट पेबल के नाम से क्रिएट कर लेंगे एंड अगेन हम इसको करेंट लाइबिलिटीज़ के अंदर में लेते हुए ये लेजर क्रिएट कर लेंगे। इनकी कितनी सैलरी थी, सिक्सटीन थाउजेंड, सिक्सटीन थाउजेंड हम यहाँ पे करेंट लाइबिलिटीज़ के अंदर में ले लेंगे। उसके बाद देखिए सुप्रिया, तो सुप्रिया के लिए भी हम लेजर क्रिएट कर लेते हैं, सुप्रिया सैलरी पेबल अकाउंट। ये सारी एंट्रीज हम जो बुक कर रहे हैं ये नेक्स्ट मंथ के लिए हमारी लाइबिलिटी बन जाएगी, क्योंकि हम जो अक्टूबर का सैलरी हम कब रिलीज़ करेंगे, नवंबर में रिलीज़ करेंगे, तो इसीलिए मंथ के एंड में हम ये एंट्री पास कर रहे हैं, एडजस्टमेंट एंट्री पास कर रहे हैं। और जितना भी हमने एडवांस वगैरह दिया था वो सारा हम इसमें एडजस्ट कर रहे हैं। अब उसके बाद देखिए नेक्स्ट हम लेजर क्रिएट कर लेते हैं प्रदीप सैलरी पेबल अकाउंट, इसको भी हम करेंट लाइबिलिटीज़ के अंडर में लेंगे। देखिए ये एंट्री थोड़ी सी लेंदी हो जाएगी क्योंकि ये कंसोलिडेट एंट्री है, हम नहीं चाहते कि सिंगल सिंगल एंट्रीज हम पास करते रहेंगे तो बहुत सारी एंट्रीज हमें पास करनी होगी, तो एक कंसोलिडेट एंट्री हम पास कर रहे हैं, एक ही एंट्री में हम सारी चीज़ें एडजस्ट कर रहे हैं। थोड़ा केयरफुली आपको करना पड़ेगा, बट एक में आप कर सकते हैं, अगर आप केयरफुली करेंगे तो एक कंसोलिडेट एंट्री में सारी एंट्रीज आप एडजस्ट कर सकते हैं। संदीप की कितनी अब आउटस्टैंडिंग सैलरी बच रही है, ट्वेल्व थाउजेंड। अब उसके बाद देखिए लास्ट जो है विवेक का, तो विवेक के लिए भी हम सैलरी पेबल अकाउंट क्रिएट कर लेते हैं लेजर।
आप अगर Employees wise मेंटेन कर रहे हैं तो आपको Employees wise के लिए सारे लेजर क्रिएट करने पड़ेंगे। अगर आप Employees wise नहीं चाहते करना तो आप कॉमन तीन लेजर बना लीजिए, salary account ledger, salary payable account ledger and salary advance ledger. ये तीन अकाउंट से आप मेंटेन कर सकते हैं। बट अगर आप Employees wise चाहते हैं तो आपको सारे एम्प्लॉयज़ नेम वाइज आपको क्रिएट करने होंगे। तो देखिए हमने पहले एडवांस का लेजर किया, जो भी एडवांस हमने दिया था कैश में उसका किया, उसके बाद हमने जो एडवांस दिया था अकाउंट के थ्रू उसका किया, उसके बाद हमने मंथ के एंड में एक जर्नल वाउचर की एंट्री पास की, एडजस्टमेंट की, सारी एंट्री हमने पास कर ली है। अब चलिए जो हमने अभी एंट्री बुकिंग की है, एडजस्टमेंट की एंट्री जो हमने पास की है वो देख लेते हैं बैलेंस शीट में कैसा इफेक्ट और कहाँ पे शो होगा। करंट लायबिलिटीज़ के अंडर में आप जब एंटर करेंगे तो देखिए आपको सारी एंट्रीज यहाँ पे शो हो रही हैं। जितनी भी आपकी जो, अ, सैलरी पेबल वाली जो एंट्री आउटस्टैंडिंग में ये आपको सारी शो हो रही हैं। करंट लायबिलिटीज़ के अंडर में आप क्लिक करेंगे, सारी आपको सैलरी पेबल वाली एंट्रीज यहाँ पे शो हो रही हैं। देखिए आपको यहाँ पे सारा Employees wise ब्रेकअप शो हो रहा है कि किस किस को आपको कितना कितना सैलरी पे करना है। स-, जो हमने एडजस्टमेंट एंट्री पास की थी उसका इफेक्ट यहाँ पे है। सारी एंट्रीज आपको माइनस करके यहाँ पे शो हो रही हैं। जो बैलेंस वाली सैलरी अमाउंट है वही आपको यहाँ पे शो होगी। तो देखिए जो सुनीता ने एडवांस लेने के बाद जो बच रहा था वो यहाँ पे शो हो रहा है कि नाइन थाउजेंड अब उन्हें हमें सैलरी देनी है। तो सारी आप डिटेल यहाँ पे देखिए, टोटल मैं आपको शो करती हूँ वन लाख सिक्सटीन थाउजेंड आपका आउटस्टैंडिंग सैलरी शो हो रहा है जो आपको देना है। तो देखिए एक्सेल शीट में हम देख लेते हैं जो हमारी टोटल शो हो रही है salary payable one lakh sixteen thousand जो कि हमारे Tally से मैच हो रहा है। ब्रेकअप वाइज यहाँ पे शो हो रहा है किस किस को कितना कितना हमें सैलरी देना है, वो सारी डिटेल हमें यहाँ पे शो हो रही है। और ग्रैंड टोटल में आपको ये शो होगा कि टोटल आपको जो अब सैलरी पे करनी है वन लाख सिक्सटीन थाउजेंड और पे करनी है, जो कि आप नेक्स्ट मंथ के स्टार्टिंग में पे करेंगे। जब भी आप पे करते होंगे मंथ के स्टार्टिंग में फर्स्ट ऑफ नवंबर को या फिर सेकेंड ऑफ नवंबर को, वो आप पेमेंट की एंट्री कर देंगे। अब चलिए मैं आपको बताती हूँ कि सिंगल एंट्री आप कैसे कर सकते हैं। सपोज़ कीजिए आप नहीं चाहते कंसोलिडेट एंट्री करना या फिर कंसोलिडेट एंट्री में आप कंफ्यूज होते हैं, आप सिंगल सिंगल एंट्री करना चाहते हैं, एक एक एम्प्लॉय का एक सेपरेट सेपरेट एंट्री करना चाहते हैं, तो वो कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले चलिए सुनीता का कर लेते हैं। तो आपको क्या करना है, देखिए जनरल वाउचर में आप मंथ के एंड में जो एडजस्टमेंट वाली एंट्री करेंगे वो वाली एंट्री मैं आपको बता रही हूँ। सुनीता का देखिए पहले सबसे पहले सैलरी अकाउंट हम देखिए करेंगे, कितना सैलरी था, फिफ्टीन थाउजेंड था। उसके बाद देखिए सुनीता एडवांस सैलरी अकाउंट हम लेंगे, सुनीता ने कितना एडवांस लिया वो यहाँ पे क्रेडिट हो जाएगा। तो सुनीता ने कितना एडवांस लिया था वो देख लीजिए, सुनीता ने टोटल जो एडवांस लिया था सिक्स थाउजेंड का लिया था।
अब उसके बाद देखिए सुनीता का पेबल आ जाएगा। सुनीता सैलरी पेबल अकाउंट, अब सुनीता को हमें कितना देना है वो वाला हम यहाँ पे लेजर चूज़ करेंगे। सुनीता को हमें देना है अब नाइन थाउजेंड, तो नाइन थाउजेंड हम यहाँ पे चूज़ कर लेंगे। देखिए सबसे पहले हमने ये लिया कि सुनीता की सैलरी कितनी थी, फिफ्टीन थाउजेंड। उसके बाद सुनीता ने एडवांस कितना ले लिया, सिक्स थाउजेंड, और उसके बाद सुनीता को कितना पे करना है, नाइन थाउजेंड। तो आप देख सकते हैं सारी इस एंट्री में सारी डिटेल आपको शो हो गई कि कितनी सैलरी थी, कितना एडवांस लिया और कितना हमें पे करना है। डेबिट एंड क्रेडिट साइड दोनों साइड देखिए फिफ्टीन थाउजेंड फिफ्टीन थाउजेंड इक्वल हो गया है। अगर आप सिंगल सिंगल एंट्री करना चाहते हैं तो इस तरीके से कर सकते हैं, सारे एम्प्लॉयज़ की एक सेपरेट सेपरेट एंट्री आप कर सकते हैं। एक और एंट्री हम करके देख लेते हैं, नेक्स्ट वाली एंट्री करके देख लेते हैं। मंथ के एंड में हम करते हैं, इसलिए मंथ का एंड हम डेट डालेंगे। सुनील का कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमें सुनील का सैलरी अकाउंट चूज़ करना है। सुनील सैलरी अकाउंट कितनी सैलरी थी सुनील की वो हमें यहाँ पे फिल करनी है। सुनील की सैलरी थी ट्वेंटी थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड हम फिल कर लेंगे। एंड देन कितना सुनील ने एडवांस लिया था वो क्रेडिट हो जाएगा। Sunil advance salary account choose कर लेंगे, कितना एडवांस लिया था वो देख लीजिए, नाइन थाउजेंड एडवांस लिया था सुनील ने, नाइन थाउजेंड यहाँ पे फिल कर लेंगे। एंड देन उसके बाद अब कितना हमें सुनील को देना है तो सुनील सैलरी पेबल अकाउंट हम चूज़ कर लेंगे। आप सुनील को देखिए इलेवन थाउजेंड हमें देना है। तो ये इस तरीके से सुनील का हमने सेपरेट एंट्री कर लिया। सबसे पहले हमें उस कितनी सैलरी है वो लिया हमने, एंड उसके बाद कितना एडवांस उसने लिया था वो, एंड कितना अब हमें उसे पे करना है। तो इस तरीके से separate entry debit side and credit side दोनों साइड ट्वेंटी ट्वेंटी थाउजेंड यहाँ पे शो हो रहा है। इस तरीके से आपको शो होगा। चलिए एक और एंट्री करके देख लेते हैं। जनरल वाउचर चूज़ करेंगे, मंथ के एंड का डेट हम सेलेक्ट करेंगे एंड देन देखिए कोमल का देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें सैलरी अकाउंट चूज़ करना होता है, कोमल सैलरी अकाउंट। तो कोमल की कितनी सैलरी थी, ट्वेल्व थाउजेंड थी, तो ट्वेल्व थाउजेंड हम यहाँ पे डेबिट कर लेंगे। एंड देन हम यहाँ पे क्रेडिट क्या करेंगे, कितना कोमल ने एडवांस लिया था वो हम यहाँ पे क्रेडिट करेंगे। Komal advance salary account six thousand advance लिया था। और उसके बाद कोमल सैलरी पेबल अकाउंट, अब कितनी उन्हें हमें सैलरी पे करनी है वो वाला लेजर हम चूज़ करेंगे। तो टोटल अब उन्हें सिक्स थाउजेंड हमें पे करना है। तो इस तरीके से ट्वेल्व ट्वेल्व थाउजेंड यहाँ पे डेबिट एंड क्रेडिट हो गया है। इस तरीके से आप सिंगल सिंगल एंट्री कर सकते हैं। देखिए सिंगल सिंगल एंट्री जो होता है ईजी टू अंडरस्टैंड होता है, तो आप सिंगल एंट्री भी कर सकते हैं। उसके बाद एक और एंट्री हम देख लेते हैं, संगीता का देख लेते हैं। तो संगीता का देखिए कितना सैलरी था। संगीता सैलरी अकाउंट हम चूज़ कर लेंगे, सेवेंटीन थाउजेंड इनकी सैलरी थी। अब हम क्या करेंगे, क्रेडिट जो इन्होंने एडवांस लिया है, Sangeeta advance salary account यहाँ पे देखिए सिक्स थाउजेंड से क्रेडिट हो जाएगा, लेस हो जाएगा। और उसके बाद संगीता सैलरी पेबल अकाउंट, अब हमें कितना इन्हें पे करना है वो वाला हम लेजर चूज़ करेंगे। अब इन्हें हमें इलेवन थाउजेंड हम नेक्स्ट मंथ में इनको पे कर देंगे। तो हम ये सारी एंट्री के थ्रू अपनी लाइबिलिटीज़ को इंक्रीज़ करते हैं month end of the month and month के स्टार्टिंग में, नेक्स्ट मंथ के स्टार्टिंग में ये सारी सैलरी हम रिलीज़ कर देंगे। एक और लास्ट एंट्री करके देख लेते हैं विवेक सैलरी अकाउंट। तो विवेक की सैलरी कितनी थी, ट्वेंटी वन थाउजेंड थी, डेबिट हो जाएगी। और विवेक ने कितना एडवांस लिया था, तो विवेक एडवांस सैलरी अकाउंट यहाँ पे क्रेडिट हो जाएगा, लेस हो जाएगा उसका एडवांस जो सिक्स थाउजेंड लिया था उन्होंने। एंड उसके बाद देखिए विवेक सैलरी पेबल जो अकाउंट है वो है फिफ्टीन थाउजेंड का, तो फिफ्टीन थाउजेंड हम उन्हें नेक्स्ट मंथ में पे करेंगे। तो इस तरीके से एडजस्टमेंट वाली एंट्री आपको पास करनी होती है, जिसको कि प्रोविजनल एंट्री कहते हैं। तो देखिए हमने यहाँ पे दो चार एग्जाम्पल के थ्रू समझा कि कैसे हमें सिंगल अकाउंटिंग एडजस्टमेंट वाली एंट्री कैसे पास करनी है, जो कि end of the month pass की जाती है, जिसको हम प्रोविजनल एंट्री भी कहते हैं। अब देखिए प्रोविजनल एंट्री हम इसलिए पास करते हैं क्योंकि हम जो लाइबिलिटीज़ होती है उसको इंक्रीज़ करते हैं। अब हमने जो अपनी सैलरी की लाइबिलिटीज़ इंक्रीज़ की है, हम उसको नेक्स्ट मंथ के स्टार्टिंग में सारी जो लाइबिलिटीज़ है उसको हम पे करेंगे। तो मंथ के स्टार्टिंग में कैसे हम उसकी एंट्री पास करेंगे, चलिए उसको देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए सैलरी पेबल वाला जो भी आउटस्टैंडिंग आपको शो हो रहा है वन लैख सिक्सटीन थाउजेंड, उसकी हम एंट्री कैसे पास करेंगे। चलिए टैली में गेटवे ऑफ टैली से आप वी प्रेस करेंगे एंड वी प्रेस करने के बाद देखिए मंथ के स्टार्टिंग में जब भी आप सैलरी रिलीज़ करते होंगे वो डेट सपोज़ कीजिए आप सेकेंड ऑफ नवंबर को अपनी सैलरी आउटस्टैंडिंग वाली जो है वो पे कर रहे हैं, तो उसका आप डेट यहाँ पे चूज़ कर लीजिए। अब देखिए एक कंसोलिडेट एंट्री में मैं आपको बताती हूँ कि सारी आपकी जो सैलरी पेबल वाली है उसकी एंट्री आपको कैसे करनी है। सबसे पहले हम चूज़ कर लेते हैं सुनीता को। अब आपको यहाँ पे क्या चूज़ करना है ये आप ध्यान दीजिए। हम अब नेक्स्ट मंथ में जो हमारी आउटस्टैंडिंग थी वो हम पे कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपको चूज़ करना है सुनीता सैलरी पेबल अकाउंट। तो कितना यहाँ पे देखिए आपको करेंट बैलेंस में भी शो होगा नाइन थाउजेंड हम यहाँ पे सुनीता को पे कर देंगे। अब नेक्स्ट देखिए सुनील हम ले लेते हैं। सुनील सैलरी पेबल अकाउंट आप चूज़ करेंगे। जैसे ही आप अकाउंट चूज़ करेंगे देखिए आपको करेंट बैलेंस में इलेवन थाउजेंड शो होगा। आप प्रॉपर एंट्री करेंगे तो आपको करेंट बैलेंस में एग्जैक्ट बैलेंस शो होगा। अब नेक्स्ट एंट्री हम कर लेते हैं। नेक्स्ट हम डेबिट करेंगे। जैसे ही आप इलेवन थाउजेंड चूज़ कर लेंगे देखिए सैलरी वाला अकाउंट जो है नील होते जाएगा। थर्ड हम चूज़ कर लेते हैं कोमल का अकाउंट। देखिए कोमल सैलरी पेबल अकाउंट यहाँ पे करेंट बैलेंस में आप देखेंगे सिक्स थाउजेंड आपको शो हो रहा है, सिक्स थाउजेंड आप डेबिट कर लीजिए। जैसे ही आप सिक्स थाउजेंड डेबिट करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे देखिए करेंट बैलेंस आपको ज़ीरो शो होगा। अब उसके बाद देखिए संगीता का देख लेते हैं। संगीता का इलेवन थाउजेंड सैलरी पे, पेबल है, तो संगीता सैलरी पेबल अकाउंट हम चूज़ कर लेंगे। देखिए करेंट बैलेंस में आपको इलेवन थाउजेंड शो हो रहा है।
इलेवन थाउजेंड आप यहाँ पे टाइप करने के बाद देखिए आपको ज़ीरो बैलेंस शो होगा, नील होते जाएगा इस तरीके से। तो वन बाय वन आपको यहाँ पे चूज़ करते जाना है सारे अकाउंट को और जितना भी सैलरी पेबल उनका आउटस्टैंडिंग है वो अमाउंट आपको पे करते जाना है। अब देखिए नेक्स्ट हम देख लेते हैं संजय का। संजय का फोर्टीन थाउजेंड था तो फोर्टीन थाउजेंड हम यहाँ पे फिल कर लेंगे और जैसे ही आप एंटर प्रेस करते जाएंगे सारा करेंट बैलेंस आप ज़ीरो ज़ीरो देख सकते हैं। नेक्स्ट हम ले लेते हैं, नेक्स्ट देखिए सुरेश वाला लेजर चूज़ कर लेते हैं। सुरेश सैलरी पेबल अकाउंट कितना पे करना है सुरेश को, करेंट बैलेंस में शो हो रहा है सिक्सटीन थाउजेंड। सिक्सटीन थाउजेंड आप यहाँ पे चूज़ कर लेंगे। देखिए सारा आपको zero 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 show हो रहा है क्योंकि हम सारा एडजस्ट करते जा रहे हैं इसलिए ज़ीरो ज़ीरो शो हो रहा है। हमने प्रॉपर एडवांस की एंट्री की है और प्रॉपर हमने जो एंड ऑफ द मंथ जो जनरल वाउचर होती है वो हमने एंट्री की है, इसलिए यहाँ पे हमारा अकाउंट प्रॉपर चल रहा है और सारा जो अकाउंट नील होते जा रहा है, जीरो होते जा रहा है। तो जैसे जैसे मैंने आपको बताया है वैसे वैसे आप करते जाइए, आपका जो सैलरी वाला अकाउंट है प्रॉपर मेंटेन होता जाएगा। उसके बाद देखिए Pradeep salary payable account eight thousand था तो एट थाउजेंड आप चूज़ कर लीजिए। अब उसके बाद संदीप, संदीप को कितना देना है ट्वेल्व थाउजेंड, तो Sandeep salary payable account twelve thousand आपको यहाँ पे फिल कर लेना है। एंड then देखिए लास्ट में विवेक वाली सैलरी शो हो रही है तो विवेक की हमें करनी है। विवेक सैलरी पेबल अकाउंट को हम डेबिट कर लेंगे। कितनी विवेक की सैलरी थी, तो विवेक की सैलरी है फिफ्टीन थाउजेंड। तो इस तरीके से आपको वन बाय वन जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं आपको सारे एम्प्लॉयज़ की वन बाय वन आपको एंट्री केयरफुली करते जाना है। अब देखिए टोटल आपको one lakh sixteen thousand show हो रहा है, सारी एंट्री हमने कर ली है, one by one proper entry की है, इसलिए हमारा देखिए सैलरी शीट और हमारा जो टैली वाला है दोनों मैच हो रहा है। अब हमें क्या करना है, हम इन सबको किससे पे कर रहे हैं सैलरी, अपने बैंक के थ्रू कर रहे हैं, तो अपना बैंक आपको यहाँ पे क्रेडिट कर देना है क्योंकि आपके बैंक से पेमेंट हो रहा है इसलिए आपका बैंक क्रेडिट हो जाएगा। तो इस तरीके से एक सिंगल एंट्री में हमने जितने भी हमारे एम्प्लॉयज़ की सैलरी पेबल थी सारी एंट्री हमने कंसोलिडेट कर ली। अब नरेशन आप यहाँ पे टाइप कर लीजिए salary paid for the month of October. अब चलिए हम चल के देख लेते हैं बैलेंस शीट पे इस पेमेंट की एंट्री का क्या इफेक्ट हुआ है। तो बैलेंस शीट में हम जाएंगे एंड then current liabilities के अंदर में जाएंगे एंड करेंट लाइबिलिटीज़ के अंदर में देखिए जो भी हमारी पहले यहाँ पे सैलरी पेबल वाली आउटस्टैंडिंग एंट्रीज शो हो रही थी, पूरी लिस्ट यहाँ पे शो हो रही थी, वो एंट्री आपको यहाँ पे शो नहीं हो रही है क्योंकि हमने पेमेंट कर दिया है। और करेंट असेट्स में जो भी देखिए लोन एंड एडवांस वाले में जो पहले शो हो रहा था यहाँ पे कुछ भी शो नहीं हो रहा है क्योंकि वो सारा लोन एंड एडवांस जो है हमने एडजस्ट कर लिया था, जो कि हमने मंथ के एंड में जनरल वाउचर जो एक एंट्री पास की थी उसमें सारा हमने एडजस्ट कर लिया था। तो इस तरीके से हमने पहले एंट्री की सैलरी वाली, एडवांस वाली पहले एंट्री की और उसके बाद हमने जो है एंड में एक प्रोविजनल एंट्री पास की, उस, उस एंट्री के थ्रू हमने सारा कुछ एडजस्ट कर लिया।
अब मैं आपको बताती हूँ कि अगर आप सिंगल सिंगल पेमेंट की एंट्री करना चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं। अगर आप नहीं चाहते हैं कंसोलिडेट एंट्री में सारी एंट्रीज़ को करना, आप कंफ्यूज हो रहे हैं, तो आप सिंगल सिंगल एंट्री भी पास कर सकते हैं ईजिली। आपको सबसे पहले Sunita salary payable account choose करना है, जितना भी अमाउंट आपको देना है वो आप डेबिट कर लीजिए और आप अपने बैंक को क्रेडिट कर लीजिए। तो इस तरीके से सिंपल होगा। अगर आप सिंगल सिंगल चा-, चाहते हैं एंट्री करना तो सिंगल सिंगल भी कर सकते हैं, बट सिंगल सिंगल में क्या होता है, आपको ज़्यादा एंट्री करनी पड़ेगी। अब सेकेंड देखिए सुनील वाला है, तो सुनील वाले का आप सबसे पहले डेट चेंज कर लीजिए, पेमेंट वाउचर चूज़ कर लीजिए और कितना आपको से-, सुनील को सैलरी देना है वो अमाउंट पे करके आप अपने बैंक को सेलेक्ट, क्योंकि आप बैंक के थ्रू कर रहे हैं इसलिए बैंक क्रेडिट हो जाएगा। अब एक और एंट्री करके देख लेते हैं, पेमेंट वाउचर चूज़ कर लीजिए, डेट चूज़ कर लीजिए जिस डेट में आप पेमेंट कर रहे हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं Komal, Komal salary payable account जो है वो हम चूज़ कर लेंगे एंड कितना कोमल की सैलरी हमें पे करनी है सिक्स थाउजेंड, तो सिक्स थाउजेंड डेबिट हो जाएगा और बैंक के थ्रू हम कर रहे हैं तो बैंक हमारा क्रेडिट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप वन बाय वन सारी एंट्रीज पास कर सकते हैं। जितने भी एम्प्लॉय को आप सैलरी दे रहे हैं, अगर आप सिंगल वे में करना चाहते हैं तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। इसके बाद देखिए डेट चेंज कर लीजिए, एक और हम देख लेते हैं example, Sangeeta salary payable account जो है वो यहाँ पे डेबिट हो जाएगा इलेवन थाउजेंड से और जिस बैंक के थ्रू आप कर रहे हैं वो बैंक यहाँ पे क्रेडिट हो जाएगा। एक और देख लेते हैं, एंट्री कर लेते हैं, डेट चेंज कर लेंगे। संजय का देख लेते हैं, संजय का देखिए फोर्टीन थाउजेंड सैलरी देना है तो Sanjay salary payable account choose कर लेंगे एंड डेबिट में हम क्या करेंगे, फोर्टीन जो आउटस्टैंडिंग इनकी पेमेंट आ रही है सैलरी की वो हम चूज़ कर लेंगे एंड बैंक को हम क्रेडिट कर देंगे। इस तरीके से वन बाय वन आप सारी एंट्रीज कर लीजिए। एक और हम देख लेते हैं example, Suresh salary payable account हम चूज़ करेंगे, कितनी इनकी सैलरी हमें देनी है, अभी सिक्सटीन थाउजेंड देनी है और उसके बाद अपना बैंक जो है वो आप क्रेडिट कर लीजिए। तो सिंगल सिंगल एंट्री में क्या होता है, आपको एक एक सिंगल सिंगल एंट्रीज पास करनी होती है। कंसोलिडेट में क्या होता है, आप एक ही एंट्री में सारी एंट्री पास कर सकते हैं, बट कंसोलिडेट में थोड़ा सा आपको केयरफुली करना पड़ता है और सिंगल एंट्री ईजी होता है, ईजी लगता है, तो सिंगल एंट्री के थ्रू भी आप कर सकते हैं। तो इस तरीके से वन बाय वन आप सारी एंट्रीज़ को पास कर लीजिए। अगर आप सिंगल वे से करना चाहते हैं तो सिंगल वे से कर लीजिए। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे डिस्कस किया, अगर आप एडवांस में सैलरी किसी को पे करते हैं, एडवांस में कैश में पे कर रहे हैं या फिर आप एडवांस अकाउंट के थ्रू पे कर रहे हैं, तो उसकी अकाउंटिंग आपको कैसे करनी है। सबसे पहले आप पेमेंट की एंट्री पास करेंगे जिसके थ्रू आप अपने एम्प्लॉयज़ को एडवांस पे करेंगे and end of the month एक जनरल अकाउंटिंग हम पास करते हैं जिसको हम प्रोविजनल एंट्री कहते हैं, वो एंड ऑफ द मंथ हम पास करते हैं और उसके थ्रू हम अपने पेबल को खड़ा करते हैं और नेक्स्ट मंथ के स्टार्टिंग में जो भी आउटस्टैंडिंग होती है वो सारी हम पे करते हैं। तो इस तरीके से हमने देखा कि एडवांस सैलरी की अकाउंटिंग कैसे करते हैं।
तो चलिए सेकेंड वे हम डिस्कस कर लेते हैं जहाँ पे एडवांस का कोई इशू नहीं होता है। जितनी एम्प्लॉय की सैलरी होती है उतना ही एम्प्लॉयर उसको सैलरी देता है। उसकी अकाउंटिंग हम कैसे करेंगे वो देख लेते हैं। देखिए ये डिटेल मैंने प्रिपेयर की है, सेम डिटेल है यहाँ पे, एम्प्लॉयज़ की सारी डिटेल है, सैलरी है। गेटवे ऑफ Tally से हम सबसे पहले वो वाली एंट्री पास करेंगे, हम पहले सैलरी बुकिंग वाली एंट्री पास करेंगे जो हम मंथ के एंड में पास करते हैं जनरल अकाउंटिंग के थ्रू। तो जनरल वाउचर चूज़ कर लेंगे। यहाँ पे देखिए वन बाय वन सारे एंट्रीज़ को हम एक ही एंट्री में एक ही कंसोलिडेट एंट्री पास करेंगे एंड उन सारे एंट्रीज़ में हम ये सारे सैलरीज को बुक कर लेंगे। तो वन बाय वन हम कर लेते हैं। सबसे पहले देखिए सुनीता को ले लेते हैं। सुनीता जो है फिफ्टीन थाउजेंड इनकी सैलरी है, तो यहाँ पे चलिए Tally में कर लेते हैं। यहाँ पे आपको कौन सा लेजर चूज़ करना है, सुनीता सैलरी अकाउंट चूज़ करना है। हम यहाँ पे बुकिंग कर रहे हैं इसलिए सुनीता सैलरी अकाउंट चूज़ करेंगे। फिफ्टीन थाउजेंड इनकी सैलरी है तो फिफ्टीन थाउजेंड यहाँ पे आप डेबिट कर लेंगे। एंड अगेन हम डेबिट करेंगे सुनील को करेंगे। सुनील की सैलरी कितनी है, ट्वेंटी थाउजेंड है, तो Sunil salary account twenty thousand से डेबिट हो जाएगा। एंड नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट कोमल है, कोमल की सैलरी ट्वेल्व थाउजेंड है, तो कोमल सैलरी अकाउंट ट्वेल्व थाउजेंड यहाँ पे डेबिट हो जाएगा। उसके बाद अगेन हम डेबिट करेंगे संगीता, संगीता की कितनी सैलरी है, सेवनटीन थाउजेंड, तो संगीता सैलरी अकाउंट सेवनटीन थाउजेंड से डेबिट हो जाएगा। नेक्स्ट है संजय, संजय से सैलरी अकाउंट यहाँ पे हम डेबिट कर लेंगे एटीन थाउजेंड। इसी तरीके से वन बाय वन आप ऐड करते जाइए, कितने भी एम्प्लॉयज़ हैं आप इस तरीके से ऐड करते जाइए one by one. Consolidate entry जो होता है आपको केयरफुली करना होता है। जब आप पर्सन का एम्प्लॉयज़ का नेम चूज़ कर रहे हैं तो केयरफुली चूज़ कीजिए। कई बार क्या होता है सुधीर होता है और सुरेश, सुरेश होता है, तो इस तरीके से हम सुधीर को दो बार चूज़ कर लेते हैं, तो सुधीर के अकाउंट पे दो बार हो जाता है डेबिट और सुधीर के अकाउंट पे नहीं होता है। तो इस तरीके से आपको नेम जब सेलेक्ट कर रहे हैं तो नेम केयरफुली सेलेक्ट कीजिए। अब देखिए यहाँ पे क्या है, प्रदीप, प्रदीप की कितनी सैलरी है, सिक्सटीन थाउजेंड, तो सिक्सटीन थाउजेंड हम यहाँ पे डेबिट कर देंगे। अगेन हम डेबिट क्या करेंगे, संदीप, संदीप की कितनी सैलरी है, ट्वेंटी थाउजेंड, तो संदीप सैलरी अकाउंट ट्वेंटी थाउजेंड से डेबिट हो जाएगा। एंड उसके बाद देखिए last Vivek, Vivek salary account twenty one thousand से डेबिट हो जाएगा। तो अब देखिए यहाँ पे डेबिट साइड में one lakh seventy eight thousand आपको शो हो रहा है। टोटल यहाँ पे one lakh seventy eight thousand आपको शो हो रहा है। हमने यहाँ पे बुकिंग कर ली है, सारा बुक कर दिया है कि कितनी कितनी किसकी सैलरी है। अब हमें क्या करना है, क्रेडिट साइड में हम सारा अपना पेबल इंक्रीज़ करेंगे, पेबल को खड़े करेंगे। तो जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं सारे एम्प्लॉयज़ का पेबल से कैसे लेजर क्रिएट करना है मैंने आपको बताया है। वन बाय वन आप क्रेडिट करते जाएंगे और अपने एम्प्लॉयज़ की जो पेबल है वो उसको आप खड़ा करते जाएंगे। सुनील देखिए, Sunil salary payable account twenty thousand और उसके बाद कोमल है तो Komal salary payable account credit कर देंगे हम। कितने से क्रेडिट करेंगे, जितनी उनकी सैलरी होगी।
एंड नेक्स्ट उसके बाद देखिए संगीता, तो संगीता सैलरी पेबल अकाउंट जितनी उनकी सैलरी होगी सिक्सटीन थाउ-, सेवनटीन थाउजेंड है तो सेवनटीन थाउजेंड हम ले लेंगे। नेक्स्ट देखिए संजय, तो संजय की कितनी सैलरी थी, एटीन थाउजेंड थी। Sanjay salary payable account choose कर लीजिए इस लेजर को। तो इस तरीके से वन बाय वन आपको पेबल वाली एंट्री करनी है और पेबल वाला लेजर चूज़ करते जाना है एवरी एम्प्लॉय का, और क्रेडिट साइड में आप सारा अमाउंट फिल करते जाएंगे। सुप्रिया, देखिए सुप्रिया की कितनी सैलरी है, नाइनटीन थाउजेंड, तो Supriya salary payable account nineteen thousand से क्रेडिट हो जाएगा। उसके बाद प्रदीप है, प्रदीप की कितनी सैलरी है, सिक्सटीन थाउजेंड, तो Pradeep salary payable account sixteen thousand से क्रेडिट हो जाएगा। एंड देन नेक्स्ट देखिए यहाँ पे हमने देखिए सैलरी अकाउंट चूज़ कर लिया था, इसलिए मैं आपको बोल रही हूँ कि जब भी आप सैलरी का सिलेक्शन करेंगे तो केयरफुली कीजिए, अदरवाइज सैलरी का जो है लेजर और सैलरी का अकाउंट आपका ख़राब हो जाएगा। कंसोलिडेट एंट्री में यही होता है, थोड़ा सा केयरफुली आपको करना होता है। अब देखिए debit and credit side equal हो गया है, one lakh seventy eight thousand debit and one lakh seventy eight thousand credit. Balance sheet में चल के इसका इफेक्ट देख लेते हैं। करेंट लाइबिलिटीज़ के अंदर में आप देखिए एंटर प्रेस करेंगे तो सारी एंट्री आपको यहाँ पे देखिए ब्रेकअप आपको शो हो रहा है एम्प्लॉयज़ के name wise. Total one lakh seventy eight का आउटस्टैंडिंग आपको शो हो रहा है। ये एंट्री आपको पोस्ट करनी होती है, मंथ के एंड में हम करते हैं जनरल वाउचर के थ्रू। अब देखिए मंथ के एंड में हमने जनरल वाउचर के थ्रू अपनी सैलरी वाली लायबिलिटी इंक्रीज़ की। अब मंथ के एंड में अगर आप सिंगल वे से करना चाहें तो कैसे करेंगे वो मैं आपको बताती हूँ। अगर आप कंसोलिडेट वे में नहीं करना चाहते, सिंगल वे में करना चाहते हैं तो यहाँ पे सिंगल सिंगल आप कर सकते हैं। जनरल वाउचर चूज़ करना है, मंथ एंड का आप डेट चूज़ कर लेंगे। आपको यहाँ पे डेबिट क्या करना है, सुनीता सैलरी अकाउंट, और यहाँ पे क्रेडिट क्या करेंगे आप, सुनीता सैलरी पेबल अकाउंट आप यहाँ पे क्रेडिट कर लेंगे। तो देखिए जब भी आप लेजर चूज़ करें थोड़ा सा ध्यान से केयरफुली करें, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है सैलरी सैलरी सब जगह दिखती है तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं। कई बार सैलरी पेबल की जगह सैलरी अकाउंट चूज़ कर लेते हैं, सैलरी अकाउंट की जगह सैलरी पेबल अकाउंट चूज़ कर लेते हैं। तो थोड़ा सा केयरफुली आपको ये एंट्री करनी है। सेकेंड एंट्री हम कर लेते हैं सिंगल संगीता की देख लेते हैं। जनरल वाउचर चूज़ कर लीजिए, एंड ऑफ द मंथ आप डेट चूज़ कर लीजिए। संगीता सैलरी अकाउंट जो है आपको यहाँ पे डेबिट करना है सेवनटीन थाउजेंड से, एंड क्रेडिट क्या करेंगे आप, संगीता सैलरी पेबल अकाउंट आपको क्रेडिट करना है। तो इस तरीके से आप कर लेंगे। सैलरी अकाउंट को आप डेबिट करेंगे एंड सैलरी पेबल अकाउंट को आप क्रेडिट करेंगे। तो चलिए अब हम सैलरी पेमेंट की एंट्री कर लेते हैं। जैसे कि हमने मंथ के एंड में एक प्रोविज़न सैलरी की एंट्री पास की थी, अब हम नेक्स्ट मंथ के स्टार्टिंग में सैलरी पेमेंट की एंट्री पास करेंगे। डेट आप चूज़ कर लीजिए जिस भी डेट में आप सैलरी की पेमेंट करेंगे। सेकेंड ऑफ नवंबर मैंने डेट चूज़ किया है, उस डेट में मैं पेमेंट की एंट्री पास कर दी हूँ। अब देखिए वन बाय वन आपको सुनीता सैलरी पेबल अकाउंट जो है डेबिट करते जाना है। जितनी भी सैलरी है उतनी सैलरी अमाउंट से आपको डेबिट करते जाना है।
सुनील सैलरी पेबल अकाउंट, यहाँ पे देखिए Sunil salary payable account choose कर लीजिए। कितनी इनकी सैलरी थी यहाँ पे करेंट बैलेंस में आपको शो हो रहा है ट्वेंटी थाउजेंड, वो आप चूज़ कर लीजिए। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट एम्प्लॉई है हमारी कोमल। कोमल की कितनी सैलरी है? ट्वेल्व थाउजेंड। तो Komal salary payable account twelve thousand से आप डेबिट कर लीजिए। नेक्स्ट लेजर हम चूज़ कर लेते हैं संगीता। संगीता की कितनी सैलरी है? सेवनटीन थाउजेंड। तो Sangeeta salary payable account seventeen thousand debit हो जाएगा। तो इस तरीके से वन बाय वन आपको देखिए यहाँ पे मैंने जो कोमल का अकाउंट सैलरी वाला चूज़ कर लिया था, इसलिए हमें Komal salary payable account choose करना था। तो केयरफुली थोड़ा एंट्री आपको कीजिए, जब भी आप लेजर चूज़ करेंगे केयरफुली आपको लेजर चूज़ करना है। उसके बाद देखिए संजय, संजय की कितनी सैलरी है? संजय की सैलरी है Sanjay salary payable account choose करना है, एटीन थाउजेंड संजय की सैलरी थी। उसके बाद नेक्स्ट है सुरेश। सुरेश की जो सैलरी है ट्वेंटी थाउजेंड है, तो Suresh salary payable account choose करना है ट्वेंटी थाउजेंड। देखिए करेंट बैलेंस में आपको शो हो रहा है। उसके बाद सुप्रिया, सुप्रिया की सैलरी कितनी है? नाइनटीन थाउजेंड। तो सुप्रिया सैलरी पेबल अकाउंट हम चूज़ करेंगे। करेंट बैलेंस में देखिए नाइनटीन थाउजेंड आपको शो हो रहा है, नाइनटीन थाउजेंड आप चूज़ कर लीजिए। प्रदीप, प्रदीप की सैलरी है सिक्सटीन थाउजेंड, तो प्रदीप सैलरी पेबल अकाउंट हम चूज़ करेंगे सिक्सटीन थाउजेंड यहाँ पे आप चूज़ कर लीजिए। देखिए जैसे ही आप अमाउंट डालते जा रहे हैं सारा करेंट बैलेंस जीरो आपको शो होते जाएगा। Sandeep, Sandeep salary payable account twenty thousand है। एंड then उसके बाद देखिए लास्ट में विवेक है, विवेक की सैलरी ट्वेंटी वन थाउजेंड है, तो Vivek salary payable account twenty one thousand से डेबिट कर देंगे। एंड क्रेडिट क्या करेंगे, क्रेडिट हम अपने बैंक के थ्रू पेमेंट कर रहे हैं, इसलिए हम अपने बैंक को चूज़ कर लेंगे एंड बैंक हमारा क्रेडिट हो जाएगा। तो टोटल देखिए यहाँ पे one lakh seventy eight thousand की हमने पेमेंट, सैलरी पेमेंट की एंट्री कर ली। अब चलिए देखते हैं कि कैसे आप सिंगल सिंगल एंट्री करेंगे। सिंगल सैलरी पेमेंट की एंट्री कैसे करनी है, वाउचर चूज़ करके डेट चेंज कर लेंगे। एंड then देखिए सुनीता की सैलरी कितनी है, फिफ्टीन थाउजेंड। तो Sunita salary payable account fifteen thousand से डेबिट हो जाएगा। फिफ्टीन थाउजेंड यहाँ पे आप फिल कर लीजिए। एंड then हम क्रेडिट क्या करेंगे, हम अपने बैंक को क्रेडिट कर लेंगे क्योंकि हम अपने बैंक के थ्रू पेमेंट कर रहे हैं, तो सारी आप बैंक की डिटेल फिल करते हुए कर लेंगे। एक और एंट्री हम देख लेते हैं, डेट आप चेंज कर लीजिए जिस डेट में आप पेमेंट कर रहे हैं। एंड सेकेंड हम संगीता की देख लेते हैं कि आप संगीता की कैसे सिंगल एंट्री पास करेंगे। संगीता सैलरी पेबल अकाउंट आप डेबिट कर लीजिए सिक्सटीन थाउजेंड से और आप अपने बैंक को क्रेडिट कर देंगे क्योंकि आप अपने बैंक के थ्रू उनकी पेमेंट कर रहे हैं सैलरी की। तो ये दो वे हमने आपके साथ डिस्कस किए कि कैसे आपको सैलरी की अकाउंटिंग मेंटेन करनी है। अगर आप एडवांस में दे रहे हैं तो कैसे करना है और अगर सिंपली आप दे रहे हैं तो कैसे आपको मेंटेन।
अब देख लेते हैं, सपोज़ कीजिए आपने अपने स्टाफ को या फिर एम्प्लॉय को स्टॉक दिया है तो उसकी एंट्री आपको क्या करनी है, सिंपली सेल में आप उसकी एंट्री दिखाएंगे, कैश में आप दिखाएंगे, क्योंकि आप किसी पर्सन को स्टॉक सेल कर रहे हैं, किसी फॉर्म को नहीं कर रहे हैं, इसलिए आप जो पार्टी नेम की जगह आपको क्या चूज़ करना है, कैश चूज़ करना है। अब देखिए यहाँ पे आप आइटम चूज़ कर लीजिए, जो भी आप आइटम या फिर कोई प्रोडक्ट जो है या फिर कोई स्टॉक जो आप दे रहे हैं वो आप अपना यहाँ पे चूज़ कर लीजिए। सेकेंड हम स्टॉक चूज़ कर लेते हैं, सीलिंग फ़ैन हमने उनको सेल किया है कैश में, टू पीसेस हम ले लेंगे। अब देखिए कई लोगों को कन्फ्यूज़न होती है कि कैश में इनवॉइस बन रहा है तो उसके ऊपर हमें टैक्स अप्लाई करना है या फिर नहीं करना है। तो आपको टैक्स अप्लाई करना है अगर आप कैश में सेल कर रहे हैं फिर भी, क्योंकि जब हम मटेरियल परचेस करते हैं तो उसके ऊपर हम टैक्स देते हैं, तो जब हम सेल करेंगे, कैश में भी सेल करेंगे तब भी हमें टैक्स अप्लाई करना है। इस पर हम C G S T and S G S T apply करेंगे क्योंकि ये लोकल है, लोकल में हम सेल कर रहे हैं इसमें कैश का। अगर आप अपने किसी भी स्टाफ या फिर किसी भी एम्प्लॉय को कोई भी प्रोडक्ट अपने स्टॉक से देते हैं, अपने कंपनी से देते हैं, तो आपको उसको क्या करना है, सेल वाउचर में कैश में आपको शो करना है कि आप कैश में सेल कर रहे हैं। तो देखिए एक और एंट्री कर लेते हैं, इसमें सेल लेजर में आपको क्या चूज़ करना है, सेल लोकल चूज़ करना है क्योंकि हम लोकल में सेल कर रहे हैं। यहाँ पे नेम ऑफ आइटम आप चूज़ कर लीजिए, जो भी आइटम आप सेल कर रहे हैं कैश में। तो इस तरीके से आपको कैश की इनवॉइस बनानी है और उसके बाद जब आप उस पर्सन से रिसीव कर लेंगे पेमेंट तो आपको कैश में इसकी पेमेंट रिसीव कर लेनी है। तो चलिए हम इसका GST इफ़ेक्ट देख लेते हैं। GST R one में ये कैसा शो होगा जो आप कैश में इनवॉइस बनाते हैं। आप डेट चेंज कर लीजिए। अब आप देखेंगे बी टू सी स्मॉल में बिजनेस टू कस्टमर, तो यहाँ पे आपको दोनों इनवॉइसेस शो हो रही हैं क्योंकि हमने ये बिजनेस टू कस्टमर बनाया है, तो इसीलिए ये दोनों इनवॉइसेस आपको यहाँ पे शो होंगी, बी टू सी में शो होंगी। तो इस तरीके से जो भी आप इनवॉइसेस बनाएंगे कैश में आप सेल करेंगे तो आपको यहाँ पे GST में शो होगा। और किसी भी एम्प्लॉय को दीजिए, किसी भी स्टाफ को दीजिए, आपको इस तरीके से एंट्री करनी है।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट करना ना भूलिएगा, वहाँ मैं अपने अकाउंट से रिलेटेड जो भी वीडियोस में बनाती हूँ, टैली से रिलेटेड, अकाउंट से रिलेटेड, छोटे से छोटे एंड बड़े से बड़े टॉपिक्स को कवर करने की मैंने कोशिश की है। Still I am doing and in future में भी I will keep it continue, मैं अपने फ्यूचर में भी इसको कंटिन्यू करूँगी। सो आई विश ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा। Thank you.